पीजीटी परीक्षा पर अब आना चाहेंगे क्योंकि लोक सेवा आयोग ने 13 नवंबर तक इसके लिए आवेदन मांगे थे और ये पाँच पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। अभ्यर्थियों की ओर से शिकायत ये की जा रही है कि लोक सेवा आयोग की वेबसाइट चल नहीं रही थी, सर्वर डाउन था, जिस वजह से ये आवेदन नहीं भर पाए। और कुछ एक अभ्यर्थी ऐसे भी सामने आए हैं जिन्होंने एचपीयू का हवाला देते हुए ये कहा है कि पीजीटी के फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट ही अभी तक घोषित नहीं किया गया है, तो ऐसे में पूरे डॉक्यूमेंट्स उनके पास नहीं है सबमिट करने के लिए। देखिए, एक तो ये हवाला दिया जा रहा है कि सबमिशन के लिए पूरे डॉक्यूमेंट्स नहीं है और दूसरी ओर ये हवाला भी है कि लोक सेवा आयोग की साइट डाउन में चल रही है, सर्वर डाउन था, साइट नहीं खुल रही थी, इस वजह से आवेदन नहीं भर पाए। तो कुल मिलाकर सभी अभ्यर्थियों का ये कहना है कि ये तिथि एक्सटेंड कर दी जानी चाहिए। आज हमने जब लोक सेवा आयोग के अधिकारियों से बात की कि ये डिमांड रखी जा रही है, क्या तिथि एक्सटेंड की जाएगी, तो इस पर उनका कहना था कि उनके हेल्प डेस्क पर कोई भी ऐसी मेल नहीं पहुंची है जिसमें इस तरह की रिक्वेस्ट की गई हो। यदि अब अगले कल तक ऐसी कोई रिक्वेस्ट की जाती है तो तिथि एक्सटेंड भी हो सकती है। हालांकि इसके अलावा भी वो विचार करेंगे अगले कल कार्यालय में जाकर कि तिथि एक्सटेंड की जानी चाहिए या नहीं। तो ये हम कहना चाहेंगे कि जितने भी अभ्यर्थी हैं, हो सके तो आप एक रिक्वेस्ट लेटर लोक सेवा आयोग को भी भेजें, उनकी वेबसाइट पर भी भेजें और जैसा कि इनका कहना है मेल के जरिए आप ये पत्र भेज सकते हैं ताकि मालूम हो सके लोक सेवा आयोग के अधिकारियों को भी कि बहुत सारे अभ्यर्थी अभी छूट गए हैं। हालांकि देखिए, जो Himachal Pradesh विश्वविद्यालय वाले अभ्यर्थी हैं उनका तो ये भी कहना है कि तब तक पोर्टल को बंद ना किया जाए जब तक इनका रिजल्ट घोषित नहीं होता। अब ये रिजल्ट कब तक घोषित होगा कहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और जब तक रिजल्ट घोषित नहीं होगा तब तक इनके पास पूरे डॉक्यूमेंट सबमिट सबमिशन के लिए नहीं हो पाएंगे।
2016 और 22 के बीच जितने भी राज्य के सचिवालय के कर्मचारी रिटायर हुए थे, उन्होंने अदालत का दरवाजा खटखटाते हुए कहा था कि उन्हें नए वेतनमान के तहत, संशोधित वेतनमान के तहत उन्हें ग्रेच्युटी, लीव इनकैशमेंट, तमाम जितने भी वित्तीय लाभ दिए जाए। हाई कोर्ट ने इस पर आदेश भी पारित किया था, राज्य सरकार को आदेश भी दिया था कि आप इन तमाम पेंशनर्स को इनके वित्तीय लाभ जारी करें। लेकिन अब कानून विभाग ने इस पर अपनी राय दी है, अपना ओपिनियन दिया है, जिस आधार पर राज्य की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार अब कोर्ट में जाएगी और दिसंबर महीने में, क्योंकि इस मामले में दोबारा सुनवाई होनी है, तब तक सरकार को हाई कोर्ट में अपना पक्ष रखना है। सचिवालय के करीब एक पेंशनर्स को वित्तीय लाभ मिलना है, जिसे लेकर ये मामला चल रहा है। इसके अलावा बड़ी बात यह कि हाई कोर्ट ने जैसे ही राज्य सचिवालय के पेंशनर्स के हक में फैसला सुनाया, अब तमाम दूसरे विभागों के रिटायरीज भी अदालत का रुख कर चुके हैं, क्योंकि उन्हें भी इस वित्तीय लाभ से वंचित किया।
कैबिनेट बैठक पर अब आना चाहेंगे। देखिए, क्योंकि 18 नवंबर को cm Sukkhu की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक होने जा रही है और NTT भर्ती एक बड़ा मसला इसमें रहने वाला है। बड़ा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस बार ये तय होगा कि NTT भर्ती Himachal Pradesh में होगी भी या नहीं होगी। दरअसल ना होने की संभावनाएं इसलिए बढ़ गई हैं क्योंकि आंगनबाड़ी वर्कर्स को इसमें पहले प्राथमिकता देने की बात हो रही थी, लेकिन महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से साफ तौर से ये कह दिया गया है कि वो अपने आंगनबाड़ी वर्कर्स को नहीं देने वाली हैं।
वैसे ही उनके पास इन वर्कर्स की संख्या कम है, तो NTT भर्ती के लिए आंगनबाड़ी वर्कर्स को ना लिया जाए। अब दूसरी ओर वो महिलाएं बच जाती हैं जिन्होंने NTT डिप्लोमा किया हुआ है, लेकिन एनसीटीई की अधिसूचना के अनुसार दो वर्ष का डिप्लोमा जरूरी है और इन महिलाओं के पास एक ही वर्ष का डिप्लोमा है। इसमें भी बहुत सारी महिलाएं ऐसी बताई जा रही हैं जो कि मान्यता प्राप्त संस्थान से ये डिप्लोमा लेकर नहीं आई हैं। तो ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह यहाँ पर लग जाता है कि कैसे फिर इन महिलाओं को इस भर्ती में मौका दिया जाए जब इनके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट ही मान्यता प्राप्त संस्थान से नहीं होगा और महज एक वर्ष का ही होगा। दूसरी ओर आंगनबाड़ी वर्कर्स को वैसे ही अब इसमें नहीं लिया जा सकता, ये महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से रोड़ा फंसा दिया गया है। तो अब ये NTT भर्ती करनी है तो फिर कैसे की जाएगी, इस पर चर्चा होगी। और अधिकारियों की ओर से देखिए फिलहाल मशवरा ये भी दिया जा रहा है कि अभी NTT भर्ती को ड्रॉप भी किया जा सकता है। pending result से संबंधित हम करना चाहेंगे, क्योंकि देखिए बहुत सारे पोस्ट कोड्स ऐसे हैं जो विजिलेंस जांच के दायरे से बाहर हैं, लेकिन फिर भी रिजल्ट घोषित नहीं हो पाया है। अब इसमें तेज गति लाने की आवश्यकता है, इस पर ही cm Sukhu की ओर से आदेश जारी हो सकते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान चल रहे हैं। चलिए, जहां विजिलेंस जांच की बात है वहां फिर एक बड़ा सवाल है कि कहीं ऐसा ना हो बाद में एक बड़ा बल्क सामने आए और फिर कोई और डिसीजन लेना पड़े। लेकिन जो पोस्ट कोड विजिलेंस जांच के दायरे से बाहर भी चल रहे हैं उन, उन पर भी फिलहाल कोई तेज रफ्तार हमें रिजल्ट घोषित करने पर नजर नहीं आ रही है और यंगस्टर्स के सब्र का बांध टूटता हुआ नजर आ रहा है। रोजाना यही कमेंट्स हमारे पास पहुंचते हैं कि कब रिजल्ट डिक्लेयर होगा, सरकार से भी यही सवाल पूछे जा रहे हैं। इसलिए इस कैबिनेट में इस पर भी एक नया डिसीजन और एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि नए आदेश जारी होने वाले हैं। लेकिन कितनी जल्दी रिजल्ट घोषित होगा ये देखना काफी ज्यादा रोचक रहने वाला। अब आना चाहेंगे करुणामूलक पॉलिसी पर, क्योंकि देखिए जितने भी करुणामूलक आश्रित हैं और नौकरी के इंतजार में हैं वो अपनी पॉलिसी का भी इंतजार कर रहे हैं। उसके बाद ही क्योंकि एक तरह से ये इनकी नौकरी कब तक मिल पाती है इस बात को लेकर जानकारी यहाँ सुनिश्चित हो सकेगी। तो देखिए पहली बात तो ये कि पूर्व सरकार ने वन टाइम सेटलमेंट पॉलिसी ज़रूर लाई थी ताकि इन सभी को एक साथ ही क्लास फोर के पदों पर एडजस्ट किया जा सके, लेकिन उस बीच हुआ ये कि कुछ एक को तो नौकरी दे दी गई विभिन्न विभागों में, लेकिन कुछ एक केसेस रिजेक्ट कर दिए गए थे। फिर उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने उस वक्त विधानसभा चुनाव से पहले एक पोस्ट साझा किया था जिसमें वायदा उन्होंने किया था कि एक तो पाँच फीसदी कोटे की शर्त कांग्रेस हटा देगी सत्ता में आते ही, और दूसरा वायदा ये कि वन टाइम सेटलमेंट के तहत इन सभी को रोजगार प्रदान कर दिया जाएगा एक साथ। लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हो पाया है, तो करुणामूलक आश्रित काफी ज्यादा परेशान नजर आ रहे हैं। इनकी ओर से ये कहा जा रहा है कि जो पांच प्रतिशत कोटे की शर्त रखी गई है इस वजह से इनकी तादाद बढ़ती जा रही है। पिछले कुछ महीनों से या वर्षों से भर्तियां नहीं हो पाई है, जिस वजह से इनकी संख्या और ज्यादा बढ़ गई है। कम से कम पांच प्रतिशत कोटे को अब आने वाले समय के लिए हटा दिया जाना चाहिए। दूसरी बड़ी बात जल शक्ति विभाग को लेकर इन्होंने कही है कि लगभग ये साढ़े तीन सौ के करीब वहां पद खाली है और वन टाइम सेटलमेंट के तहत इन्हें एडजस्ट किया जा सकता है एक साथ, लेकिन फिर भी सरकार इन्हें लेकर कोई डिसीजन नहीं ले रही है, जिस वजह से भारी रोष इनमें देखने के लिए मिल रहा है। तो कब तक कोई ठोस कदम उठाया जाता है ये देखना होगा। बात यहाँ जल शक्ति विभाग की नहीं है, अन्य विभागों की भी है। वहां पर भी देखिए करुणामूलक आश्रित अपनी अपनी नौकरी के इंतजार में बैठे हैं, लेकिन अभी तक ना तो पाँच फीसदी कोटे को हटाने पर कोई डिसीजन हुआ है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि वन टाइम सेटलमेंट पॉलिसी लाने की बात तो यहाँ ज़रूर कही जा रही है, पूर्व सरकार भी लेकर आई थी, वर्तमान सरकार भी कह रही है कि बिल्कुल यहाँ एक मुश्त इन लो, इन लोगों को नौकरियां दे दी जाएंगी, लेकिन कैसे और कब से इस पर हमें कोई भी हलचल होती हुई नजर नहीं आ रही है। तो अब देखना होगा क्या कुछ होता है। पहले क्योंकि करुणामूलक संघ की ओर से एक बड़ी भूख हड़ताल की गई थी, अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर ये बैठ गए थे, लगभग एक साल भी इन्होंने उस हड़ताल में अपना बिताया, लेकिन कुछ लोगों को उसके बाद नौकरियां ज़रूर मिली, कुछ एक पेंडिंग रह गए हैं। और ऐसे भी मामले हैं जो कि 2018 से पहले के हैं, यानी कि जिन्हें 8 से 10 वर्ष का भी समय हो गया है अपनी नौकरी के इंतजार में, या फिर डॉक्टर्स का एक वर्ग है जिन्हें लगभग तीस हज़ार का नुकसान पिछले दो महीने से हो रहा है, क्योंकि रेगुलराइजेशन ऑर्डर्स अभी तक इनके लिए जारी नहीं हुए हैं। कॉन्ट्रैक्ट पीरियड इन्होंने अपने दो साल का पूरा कर लिया है। ये 140 के करीब डॉक्टर हैं, दो महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक नियमितीकरण नहीं हो पाया है। देखिए अस्पतालों से इनकी लिस्ट निदेशालय भेज दी गई थी, निदेशालय ने सचिवालय भेज दी है, लेकिन सचिवालय स्तर पर ही काफ़ी लेट लतीफ़ी हो रही है। अभी त्योहारी सीजन भी चल रहा है शायद, तो शायद उस वजह से भी ये रेगुलराइजेशन ऑर्डर्स नहीं हो पाए हैं, क्योंकि छुट्टियां काफ़ी ज़्यादा थी। अब इसके बाद उम्मीद लगाकर ये बैठे हैं कि जल्दी ही इन्हें रेगुलर कर दिया जाएगा, और करना ज़रूरी भी है क्योंकि हर महीने इन्हें लगभग तीस हज़ार का नुकसान हो रहा है, वित्तीय नुकसान इन्हें भुगतना पड़ रहा है। इसलिए ये मेडिकल एसोसिएशन की ओर से भी मांग उठी है कि 140 के करीब डॉक्टर जो कि विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, जल्दी इन्हें जिला परिषद कैडर पर अब हम आना चाहेंगे। और सबसे पहले तो देखिए आग्रह करना चाहेंगे जिला परिषद कैडर के कर्मचारियों से और अधिकारियों से कि जब भी इस बुलेटिन में हम आपके लिए कोई अपडेट लेकर आते हैं तो पहले उसे ध्यान से सुनिए, उसके बाद जाकर कमेंट सेक्शन में रिएक्ट कीजिए। देखिए इससे पहले जब हमने शनिवार के दिन आपको अपडेट दी थी तो जानकारी ये देनी चाहिए थी कि लगभग 400 के करीब वो कर्मचारी हैं जिनकी सैलरी पूरी नहीं आई है, 22 दिन की सैलरी जिनकी काट दी गई है पेन डाउन स्ट्राइक पर जाने के चलते, क्योंकि इनकी छुट्टियां खत्म हो गई थी और अब छुट्टियां भी इनकी एडजस्ट नहीं हो पा रही थी, जिस वजह से ये 400 के करीब संख्या सामने आई जिनकी सैलरी काट दी गई है। तो ये हमें जानकारी है कि कुल संख्या 4700 के करीब है, लेकिन हमने महज जानकारी उन कर्मचारियों को लेकर दी थी जिनकी सैलरी काटी गई है। इसलिए ये जरूरी है कि पहले आप पूरी अपडेट सुने, उसके बाद कमेंट सेक्शन में जाकर रिएक्ट करें। एक वर्ष से ज्यादा का समय हो चुका है हमें जिला परिषद कैडर को कवर करते हुए, तो ये हम हरगिज़ नहीं भूल सकते हैं कि टोटल इनकी संख्या कितनी होगी। लेकिन अगर आप पूरी जानकारी सुनेंगे उसके बाद आपको खबर समझ में आएगी। तो अब अगली जानकारी की ओर चलेंगे जिला परिषद कैडर को लेकर ही कि देखिए ये अपनी बैठक को लेकर इंतजार में बने हुए हैं कि कब इन्हें बुलाया जाएगा। मर्जर की डिमांड इन्होंने रखी है पंचायती राज विभाग में, और इससे पहले 30 अक्टूबर को बैठक होने वाली थी, लेकिन उस वक्त यहाँ पर अधिकारी भी मौजूद नहीं थे और मंत्री भी नहीं थे, बैठक को टालना पड़ा। फिर निर्देश जारी ये हुए थे कि दिवाली से पहले पहले ही बैठक को लेकर तैयारियां कर ली जाए, लेकिन फिर किसी वजह से बैठक नहीं हो पाई। सचिव और निदेशक फिर यहाँ मौजूद नहीं थे, लेकिन अब पूरी पूरी संभावनाएं बन गई हैं कि दिवाली के बाद इन्हें बुलाया जा सकता है और ये कैबिनेट के आसपास की ही तिथि होगी जब बैठक के लिए इन्हें बुलाया जाएगा। इस बार क्या आश्वासन इन्हें दिया जाता है, क्योंकि जिला परिषद कैडर ने ये पहले ही क्लियर कर दिया है कि सीधे तौर पर नोटिफिकेशन इनके लिए जारी कर दी जाए इनके मर्जर को लेकर। बाकी लाभों से इन्हें वंचित रहना पड़ रहा है, फिर चाहे ओपीएस बहाली की बात हो या अन्य वित्तीय लाभ हो, तो जैसे बाकी डिपार्टमेंट्स के कर्मचारियों और अधिकारियों को मिल रहे हैं वैसे ही इन्हें भी दिए जाने चाहिए। हालांकि कुछ एक सजेशंस पहली बैठक में भी जिला परिषद कैडर की ओर से दिए गए थे। अब इन सजेशंस को सरकार कितना सुनती है और अब की बार जो बैठक बुलाई जाएगी कैबिनेट के आसपास, वो देखना होगा कि कितनी ज़्यादा सक्सेसफुल इनके लिए रहती है।